हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस unix के सेक्शन में हम पढ़ेंगे who am आई, कौन है हम। वैसे तो अजीब सा लग रहा है ये नाम, बट इस पर्टिकुलर सेशन में हम पढ़ने वाले हैं कि जो हमारे करंट यूज़र्स होते हैं, या मतलब आप मान लो आप भूल गए आपका यूज़र नेम और आप अपने सिस्टम खोला, किसी ने आपके से पूछा आप कौन से उस पर कर रहे हो, सर्वर पे काम कर रहे हो, या कौन सा आपको सर्वर दिया गया है अपने इंडस्ट्री में काम करने के लिए, या बेसिकली आपका जो यूज़र नेम है वो जानने के लिए हमारे लिए पास होता है whoami command. एक तरीके से जिनकी याददाश्त अच्छी नहीं है उनके लिए कमांड है, बट स्टिल ठीक है। जैसे कोई नया आपका यूज़र नेम आता है, मतलब नया आपके आपका एम्प्लॉय आता है या आप कहीं नए जाते हो, आपको अपने सर्वर की ही डिटेल्स नहीं पता तो कैसे काम चलेगा। तो अपनी आईपी एड्रेस और अपना यूज़र नेम ये सब जानने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं the whoami command. तो चलिए शुरू करते हैं। Who are you क्या है, who are you से इसका रिलेशन है। बेसिकली इसका अगर हम इस who are you को डिफाइन करें तो अगर यहाँ पे हम लिखेंगे अपने शेल में who am आई, ठीक है, तो अगर हम ये कमांड लिखते हैं तो हमें ये क्या बताएगा, करंट यूज़र। कौन सा यूज़र, करंट यूज़र। अब अपने अपने unix शेल में लिख सकते हैं who am I command, और ये आपको बताएगा कि वो उसमें कौन सा current user currently logged on है या कौन सा यूज़र वर्क कर रहा है, आप किस यूज़र से लॉग्ड इन हैं। ठीक है, अब आपको थोड़ी और जिज्ञासा जागी या थोड़ा और वो क्या होता है ना, आ, वो लगा कि पता तो करें कि कौन कौन काम कर रहा है आज ऑफिस में या कौन कौन सर्वर पे एक्टिव है, तो उसके लिए भी एक कमांड है। या आपको देखना है कि क्योंकि ये मल्टी यूज़र प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है unix, तो हमको पता होना चाहिए कि कौन कौन लॉग्ड इन भी है या यूज़र्स हैं जो हमारे में काम कर रहे हैं। तो basically who is logged in, तो उसके लिए पहला कमांड आएगा यूज़र्स कमांड, दूसरा कमांड आएगा हु, और तीसरा कमांड आता है डब्ल्यू। ठीक है, इनको अगर हम शेल में लिखेंगे तो शेल के लिए ये आपका डॉलर साइन शेल को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। ठीक है, और यहाँ पे आप जब लिखेंगे यूज़र्स तो ये सारे यूज़र्स को लिस्ट डाउन कर देगा जो जो आपके पे मतलब जिनको एक्सेसेस दिए गए हैं, जो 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 जिनके यूज़र नेम और अकाउंट्स बने हुए हैं उस सर्वर या उस unix प्लेटफॉर्म पे जिस पे आप काम कर रहे हो, उस ओएस पे। हु हु भी आपको सेम तरीके से देगा, बट इसमें क्या होगा, जब आप users, I differentiate it first this section, ठीक है, तो यूजर्स जब आप यूजर्स ये वाली कमांड देते हो, ये वाली, ठीक है, तो ये वाली कमांड देने वक्त आपका जो भी, जैसे आपका यूजर है A comma B comma C, इस फॉर्मेट में आउटपुट मिलेगा। बट जब आप who command चलाते हो तो आपका फॉर्मेट कुछ यूं होगा, नेक्स्ट लाइन में आपको सारे यूजर्स के नाम मिलेंगे। और लास्ट कमांड आती है हमारी डब्लू कमांड। डब्लू कमांड को हम क्या करते हैं, जब भी हम रन करेंगे तो आप इसको दो तरीके से रन कर सकते हो, डब्लू माइनस एस और डब्लू माइनस यू। ये थोड़ा डिटेल्ड फॉर्मेट होगा, ये थोड़ा शॉर्ट फॉर्मेट होगा। पर ये जो अभी रनिंग सिस्टम्स, जैसे आपके, अ, रनिंग सिस्टम्स में मतलब दो यूज़र्स हैं, दो यूज़र्स कितनी कैपेसिटी ले रहे हैं सीपीयू की और क्या कब प्रोसेस स्टार्ट हुए हैं, एवरीथिंग ये बताएगा कि ये कब से लॉग्ड इन है और आइडियल है कि नहीं है। तो चलिए इसको एक प्रैक्टिकल के थ्रू देख लेते हैं। मैंने अपने सिस्टम में जो मेरा, अ, अनबुन, मेरे सिस्टम में अनबुंटू है, ठीक है, हमने उस पर सिर्फ मैंने अभी कल अपना यूज़र बनाया है, तो देखते हैं कि who am, who am I command चलती है कि नहीं। चलिए देखते हैं। टाइप करता हूँ मैं, इसमें अभी टाइप करता हूँ who am आई, तो इसमें क्या नाम आना चाहिए, देखिए मेरा नाम वैसे ही आगे लिखा हुआ है तो मेरा यूज़र भी यही है। अगर मैं लॉगिन करूं, अ, दूसरे नाम से, जैसे मेरा एक और इसमें यूज़र है, तो मैं अगर उससे लॉगिन करता हूं, देखिए ये तुरंत पासवर्ड मांगेगा। पासवर्ड मांगने के साथ अगर मैं इसका पासवर्ड भी दे दूं तो ये मुझे लॉगिन कर देगा। फिर मैं अगर whoami command चलाता हूँ तो देखिए ये नाम देगा प्रज्वल। अब हम चलाएंगे डब्लू कमांड। मैंने आपको जैसे बताया डब्लू कमांड आपको क्या देती है कि कितनी देर से अप है और कितना लोड है उस पर, आइडियल तो नहीं है, वो ये सारी डिटेल्स यहाँ पे शो करेगा। ठीक है, सो आज के सेशन में हमने सीखा whoami command, दूसरी कमांड हमने सीखी यूजर्स कमांड, तीसरी कमांड हमने सीखी, हम्म, क्या सीखी थी, who command, very good, और लास्ट हमने सीखी डब्लू कमांड। तो इसी के साथ आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। Thank you and keep learning. और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें।